हलो अबरबाइन, वेलकम तो सीरा मलूतरा क्लासेस सेभी ने अपनी वेबसाइट पर आज एक नोटिस को अपलोड किया जिसमें जानकारी दी कि सेभी की नोटिफिकेशन जो स्केडियूल थी 13th of April को आने के लिए उसको पोस्ट फोन करा जा रहा है इलेक्शन के वज़े से अब क्या एक अच्छी खबर है या बुरी खबर है एस्पिरेंट के नजरिये से इसके बार में थोड़ सी बात करेंगे सबसे पहली बात आज के दिन पर हमें शौरिटी है कि सेभी की नोटिफिकेशन तो जरूर आएगी भले ही थोड़ सा डेले हो गया बट नोटिफिकेशन तो जरूर आएगी पहले हमने कितना टाइम बरबात के यह सोचते होए कि सेभी रिकूट करेगा के भी नहीं करेगा दूसरी अच्छी बार हमें इतना भी पता है कि सेभी में किस प्रोफाइल की रिकूट्मेंट आने वाली है आपको जो एडवांस इंफोमेशन दी गए थी सेभी की तरफ से वहाँ पर बता दिया गया था कि जरूर स्ट्रीम के कितनी विकेंसी है इससे पहले कितना टाइम इंवेस्ट करा गया था यह सोचते हुए क्या सिर्फ स्पेशलिस्ट ऑफिसर की रिकूट्मेंट होगी जनर्रिस की रिकूट्मेंट आएगी कि नहीं आएगी तो मुझे नहीं लगता है कि उसमें भी कोई चेंज आएगा, जो आपको advance information दी गई थी recruitment के बारे में, वहाँ पर एक cut-off date बता दी गई थी, आपको जो की थी, 1st of April 94, अगर आप 1st of April को बॉन होएं और उसके बाद होएं, तो आप eligible है इस examination में भरने के लिए, तो मैं को नहीं उनको डेड़ भीने का time डग जाएगा, आपकी pre-CB के pre-K exam को करवाने के लिए, मान के चले, July मंत के end में, या August मंत के 1st week से पहले examination नहीं हो सकता, pre-K examination, आप में इसके exam के बाद करें, तो आपको 30 to 40 days और बिल जाएंगे pre-K examination के बाद, तो आज के दिन पे अगर आपकी CB की preparation कर सकते हैं, इतना time regulatory body के examination के preparation के लिए नहीं मिलता, साथ इसाथ और examination की बाद करेंगे, Reserve Bank of India का notification आई नहीं है, तो वो भी अप थोड़ सा मुश्किल लग रहा है कि इसकी notification भी नहीं आएगी, अगर CB की notification को postpone कर दिया है, तो sense नहीं बनता कि और को regulatory body की notification जाफिर और को government organization क recruitment की notification आजाए, साथ ही साथ, IFSC regulatory body जो है, उसकी notification आ चुकी है, तो सबसे पहले जो examination होगा, वो IFSC का ही होने वाला है, अगर आप IFSC exam के लिए eligible हैं, तो आप इसकी preparation अच्छे तरीके से कर सकते हैं, IFSC के examination के लिए, अगर आप CAB के लिए prepare कर रहे हैं, और IFSC के exam देते हैं, तो कह कुछ subjects match करते हैं, तो आप दोने examples लिए simultaneously भी prepare कर सकते हैं, तो एक छोटा सा information वीडियो चा, इस session को यहीं पर समाप करते हैं, OK data, bye bye